Hello everyone welcome to new video तो आज के इस वीडियो में मैं ड्रॉ करने वाली हूँ ये वाली रेफरेंस पिक जो कि आप साइड पे देख सकते हो क्यूट सी बेबी की। एंड इसको ड्रॉ करने के लिए मैंने ग्रिड्स जो हैं उसको ड्रॉ करके वहाँ पे आउटलाइन ड्रॉ कर ली है। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आइज़ से। तो आइज़ में मैं सबसे पहले यूज़ कर रही हूँ एट बी पेंसिल जो कि जो डार्क पार्ट है उसको मैंने पहले डार्क कर लिया है बिल्कुल। एंड आप इसमें टेन बी पेंसिल का भी यूज़ कर सकते हो एंड एट बी जो भी आपके पास डार्क ग्रेड अवेलेबल है उसको आप यूज़ कर सकते हो। देन जो प्यूपिल है उसमें मैंने एच पी पेंसिल से फ़र्स्ट शेडिंग की है। देन उसके ऊपर लेयर बाय लेयर शेडिंग कर रही हूँ अब मैं। तो लेयर बाय लेयर शेडिंग करने के लिए क्या किया है? पहले एच पी पेंसिल से शेडिंग किया देन टू बी पेंसिल से उसको शेड किया है। तो शेडिंग करने के लिए यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे साइड पे ना बिल्कुल डार्क डार्क पार्ट है तो वहाँ पे मैंने फोर बी पेंसिल का भी अभी यूज़ किया है। तो फोर बी पेंसिल से भी आप वहाँ पे शेडिंग कर सकते हो एंड बिल्कुल लाइटली लाइटली शेडिंग करनी है एंड लेयर बाय लेयर आपको शेड करते रहना है। तो अभी जो आइज़ का जो बाकी का पार्ट है, आप देख सकते हो जो ऊपर वाली लाइन है उसको भी थोड़ा सा मैंने डार्क कर लिया है। एच पी पेंसिल से पहले शेड किया है देन फोर बी पेंसिल जो डार्क लाइन्स है उनको बिल्कुल डार्क कर लिया है। तो अब जो आइज़ का जो आप साइड वाला पार्ट देख सकते हो एंड वहाँ पे बिल्कुल लाइट है। तो फोटोग्राफ में से ऑब्जर्व करते जाना कि फोटोग्राफ में कैसी लाइटिंग आ रही है, कैसा वहाँ पे स्किन का टेक्सचर है। तो बिल्कुल स्मूथ टेक्सचर है जहाँ पे। तो स्मूथ टेक्सचर के लिए पहले क्या करेंगे, हम एच बी पेंसिल से स्टार्ट करेंगे। तो एच बी पेंसिल से वहाँ पे मैंने शेडिंग किया एंड जहाँ पे आई लैशेज जो है उनको ड्रॉ करने के लिए यूज़ किया सिक्स बी पेंसिल। तो फोटोग्राफ में बिल्कुल यहाँ पे डार्क आई लैशेस थी, इसलिए मैंने यहाँ पे सिक्स बी पेंसिल का यूज़ किया है। तो ऑब्जर्व करते रहना है साथ के साथ कि फोटोग्राफ में कैसा इफेक्ट है, वहाँ पे कितनी ज़्यादा डार्कनेस है, उसके अकॉर्डिंग ही हमें ड्रॉ करना है। जो कि बिल्कुल डार्क पार्ट है, वहाँ पे तो आप सीधा डार्क पेंसिल का यूज़ कर सकते हो, लेकिन जहाँ पे आपको लग रहा है कि स्मूथ टेक्सचर है, वहाँ पे हमें लेयर बाय लेयर ही शेडिंग करनी पड़ेगी। And layer by layer shading करने के लिए बहुत ज़्यादा पेशेंस की आपको रिक्वायरमेंट है एंड आपको पेशेंटली ड्रॉ करना है, बिल्कुल भी ज़्यादा आपने जल्दी जल्दी में ड्रॉ नहीं करना है एंड प्रॉपर टाइम देना है अपने पूरे sketch को। तो जैसे जब भी मैं यहाँ पे एच पी पेंसिल से शेड कर रही हूँ एंड जहाँ पे डार्क पार्ट है वहाँ पे मैंने यूज़ किया है टू बी पेंसिल, वहाँ से शेडिंग करके देन उसको ब्लेंड कर दिया ताकि थोड़ा सा हमें स्मूथ टेक्सचर मिल सके। तो नोज़ को ड्रॉ करने के लिए भी यहाँ पे अब मैं एच पी पेंसिल से ही स्टार्ट कर रही हूँ, क्योंकि यहाँ पे हमें लेयर बाय लेयर शेडिंग करनी पड़ेगी। जितना ज़्यादा हमें स्मूथ टेक्सचर चाहिए उतना देने के लिए जितनी लेयर्स आप लगा सकते हो एंड स्लोली स्लोली लगाओ, उतना ही ज़्यादा बेटर इफेक्ट आएगा हमारे sketch में। एंड मैं आपको मटीरियल बता देती हूँ कि मैंने कौन सा मटीरियल यूज़ किया। तो शीट जो है वो आइवरी पेपर है मेरे पास एंड ये ए फोर साइज़ में मैं ड्रॉ कर रही हूँ। तो जो pencils हैं वो है सारी ए आर्ट लाइन की ही ग्रेफाइट pencils. तो यहाँ पे चारकोल पेंसिल का मैं यूज़ नहीं कर रही हूँ, लेकिन अगर आपको चारकोल में ड्रॉ करना पसंद है तो यहाँ पे डार्क एरियाज हैं वहाँ पे आप चारकोल का भी यूज़ कर सकते हो। ब्लेंडिंग करने के लिए मोस्टली मैंने कॉटन बड्स का यूज़ किया क्योंकि कॉटन से ना ब्लेंडिंग बहुत ज़्यादा स्मूथ होती है। एंड यहाँ पे टिश्यू पेपर का भी मैंने यूज़ किया है कुछ पार्ट्स में। तो आप देख सकते हो कि आपको किस टूल से ब्लेंडिंग करनी है, किस टूल से आपकी जो ब्लेंडिंग है वो बिल्कुल स्मूथ होती है। तो यहाँ पे लेयर बाय लेयर आपको जाते रहना है, आपने ये नहीं करना कि हमें बिल्कुल रियलिस्टिक चाहिए तो आप पहले ही डार्क pencils का यूज़ करना स्टार्ट कर दोगे। ऐसा नहीं करना, आपने लेयर बाय लेयर ऑब्जर्व करके जो वैल्यूज़ हमें चाहिए उनको अचीव करना है पहले।
ठीक है? एंड उसको जब तक आप अचीव नहीं करें, तब तक आप डिटेलिंग पर मत जाइए। सबसे पहले आपको ब्लेंडिंग एंड उससे भी पहले आपको शेडिंग पे फोकस करना है। शेडिंग आपको पेशेंटली एंड स्मूथली एंड बिल्कुल लाइट प्रेशर का अप्लाई करते हुए करनी है। ज़्यादा आपको बिल्कुल डार्क नहीं कर देना किसी भी पार्ट को। जहाँ पे आप देख सकते हो कि फोटोग्राफ में बिल्कुल डार्क है, यहाँ पे मीन्स बिल्कुल भी हमें स्मूथनेस नहीं चाहिए, वहाँ पे आप डार्क पेंसिल का यूज़ कर सकते हो। लेकिन यहाँ पे हमें स्मूथनेस चाहिए, वहाँ पे हमें लेयर बाय लेयर ही शेडिंग करनी पड़ेगी एंड then उसको ब्लेंड भी हमें स्मूथली करना पड़ेगा। एंड ये स्मूथ इफेक्ट तभी आएगा अगर आप प्रॉपर टाइम दोगे अपने sketch को। एंड जितना ज़्यादा आप टाइम sketch पर स्पेंड करोगे ना, उतना ही ज़्यादा वो अच्छा बनेगा, क्योंकि किसी भी चीज़ पे अगर आप कंटिन्यूसली वर्क करते जाओगे तो वो अच्छा ही बनेगा। लेकिन अगर आप उसे जल्दी जल्दी में ख़त्म करने की ट्राई करोगे तो आपको वो वाली वैल्यूज़ अचीव नहीं होंगी, वो वाला इफेक्ट नहीं आए आ पाएगा एंड वो वाली स्मूथनेस भी नहीं आप कर पाओगे sketch पर। तो यहाँ पे भी मैं अब एच बी पेंसिल से ही आप देख सकते हो कि लेयरिंग कर रही हूँ सबसे पहले and then two B pencil का यूज़ कर रही हूँ। तो यहाँ पे आप बिल्कुल लाइट एरियाज़ है ना तो यहाँ पे मैंने जो लाइट ग्रेड की pencils हैं उन्हीं का यूज़ किया है। यहाँ पे बिल्कुल डार्क ग्रेड की पेंसिल का यूज़ नहीं किया बिल्कुल भी, H B and then two B. And अगर फिर भी वो वैल्यूज़ नहीं अचीव हो रही हैं देन फिर से टू बी पेंसिल का यूज़ करिए। तो इस तरह से आपको लेयर बाय लेयर ही आप शेडिंग करें एंड देन उसको ब्लेंड करते जाएँ। एंड ये वाली वीडियो sketch की डे वन की है एंड जो नेक्स्ट पार्ट आएगा उसमें जो मैं आगे ड्रॉ करूँगी वो उस पार्ट में आपको मिलेगा देखने को। एंड आप देख सकते हो जो नोज़ में वाइट वाइट जो हाईलाइट्स हैं उसको मैंने ऐसे ही वाइट छोड़ दिया है। तो आप ऐसे कर सकते हो हाईलाइट्स के लिए, अगर आपके पास मोनो ज़ीरो इरेजर है तो आप बाद में हाईलाइट्स कर सकते हो, ठीक है, लेकिन आप उसको ऐसे वाइट भी छोड़ सकते हो। तो अभी गाइस आप देख सकते हो कि कुछ इतना अब आज ड्रॉ हो पाया है एंड बाकी का मैं अगली वीडियो में पोस्ट कर दूंगी जो अगला पार्ट होगा। एंड आप टाइम भी देख सकते हो तो रात के दो बज चुके हैं अब, तो इस वर्क को हम हम कल कंटिन्यू करेंगे। तो thank you so much for watching this video. जिन लोगों ने ये वीडियो यहाँ तक देखा, keep drawing and keep growing.